रादे रादे हरे कृष्णा, स्वागत आपका कृष्णा भक्ती चैनल में मैं हूँ मान्या और आज हम बात करेंगे श्रीमत भागवतम कथा के बारे में श्रीमत भागवतम कथा बहुत लोगों ने सुनी है और बहुत लोग सुनने भी जाते हैं ये साथ दिन की कथा होती है और लोग इसे सुनकर अपनी भक्ती भाग को बढ़ाते हैं ये दो खंड में आती है प्रतम खंड और दुध्य खंड पर इस कथा में ऐसा बहुत कुछ है जो हमें नहीं सुनाया जाता आज मैं कोशिश करूँगे कि आपको श्रीमत भागवतम की पहले चैप्टर से लेकर अंत तक सारी जानकारी सारी नौलेज आपको देने की कोशिश करूँ श्रीमत भागवतम की चर्चा के बारे में उनकी कथाओं के बारे में पता चलेगा ये वीडियो की माध्यम से क्योंकि श्रेमत भागवतम में 335 अध्याय, 12 सकंद और 18,000 श्लोक है श्रेमत भागवतम से आपको भक्ती, ज्यान, वेराक की महिमा, विश्णोजी के अवतारों की कथा और काफी कुछ ज्यानकारी प्राप्त होगी ये वेडियो बहुत बड़े ज्यानियों के लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए जो सादक हैं, जो भक्त हैं, जो नए नए भक्त हैं, जिनको भागवतम की कथाओं के बारे में जानना अच्छा लगता है, जिनके पास समय नहीं है कि ये सब किताबे पढ़ने का, तो हमार वैशनवों के लिए सबसे प्रिय, सबसे बहमात्व रखने वाली जो उस तक आप कहेंगे, वो श्रेमत भावतम कही जाती है, अगर आप एक वैशनव है और भक्ती से रिलेटेट वीडियोस चाहते हैं, भक्ती भाव से जोड़ना चाहते हैं, जानकारी चाहते हैं, अपने सा वीडियोस रहेगी जिसमें आपको श्रीमत भावतम समझने में बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होगी, मैं किसी भी ऐसी भाषा का इस्तेमाल नहीं करने वाली जो आपको समझना आए, बिल्कुल साफ लेंग्वज में मैं आपको समझाऊंगी, जो आज कल यूज की जाती है, छोटा सा बच्चा हो या बड़े बुजर्ग हो, किसी भी एज में अगर आप हो तो आपको बहुत ही असानी से श्रीमत भावतम समझ आ जाएगी, इसी प्रकाश श्री कृष्ण का नाम लेकर श्री विष्णो जी का नाम लेकर अपने अराध्य को याद करकर प्रणाम करें और प्रातना करें कि प्रभू हमें ये पोस्तक समझ में आए, हमें ये बात समझ में आए, हमें आपकी कथा, आपकी लेलाक समझ में आए हम शुरू करते हैं पहली कथा से श्रीमत भावत महत्म अधर प्रथम अध्या ये पहला अध्या है जिसमें देवर्शी नारत की भक्ती से भेट होती है इसमें बस शौनक जी सूत जी के पास जाते हैं और पूछते हैं कि किस प्रकार हम वैशनव लोग मायास के मुह से अपना पीछा छुडवा सकते हैं इस घोरकली काल में हम अपने आपको कैसे भक्ती के स्वभाव में रखें कैसे हम अपने जीवन को जीए और वैशनव कहलाएं सूत जी आप हमें कोई ऐसी साधना बताएं जिससे कल्यान हो पवित्र करने वाले पवित्र हमारी आत्मा पवित्र हो जिससे कृष्ण जी की प्राप्ती हो कोई ऐसी साधना बताएं जिससे हमें वैकुंठ लोग प्राप्त हो भगवान की शरण प्राप्त हो तब सूद जी शौनक जी से कहते हैं कि तुम्हारे हिर्देक में बहुत प्रेम है इसके लिए तुमने ये विचार करके मुझसे ये सब पोचा है जो भक्ति के भाव को पढ़ाता है जो श्रीकिष्ण की प्रसंदता का प्रधान कारण है वह साधना मैं बदलाता हूँ उसे सावधान होकर सुनो तब श्री शुकदेव जी ने कल्यूग में जीवों के कल्यान के लिए शीमत भागवत्तम शास्त्र प्रवचन किया है अब ये तो आप जानते ही होंगे कि शुकदेव जी महाराज के मुझसे राजा परिक्षित ने सबसे पहले ये कता सुनी थी और उसे भगवत्त शास्त्र की प्राप्ति होती है जब शुकदेव जी राजा परिक्षित को ये कता सुनाने के लिए सबह में बैठे थे उस समय वहाँ पर देवता प्रकट हो जाते हैं देवतागन अपना काम निकालना बड़ी कुछ अलता से जानते हैं उन्होंने शुकदेव जी से को नमस्कार करते हुए कहा कि आप ये अमरत का घड़ा ले लीजिए और बदले में आमें ये कता सुना दीजिए इस प्रकार राजा परिक्षित अमरत का पान कर लेंगे और हम लोग शिमत भावतम का अमरत का पान करेंगे इस संसार में कहां काच और कहां महमूले मनी तथा कहां सुधा और कहां कता शुकदेव जी हस पड़े और उन्होंने देवताओं की हसी उड़ा दी और देवताओं को शक्ती शून ने जानकर कथा मृत का दान नहीं किया इसलिए यह कथा देवताओं के लिए भी दुरलब मानी जाती है इस प्रकार राजा परिक्षित की मुक्ती देखकर सारे साथू संतों को लगा कि इससे बड़ा महात्म, इससे बड़ी किताब, इससे बड़ी पुस्तक, पुरान हमारे सनातन धरम में कोई और नहीं है ब्रह्मा जी ने सारे सत्य कर्मों को तराजू में तोला तो शिमत भागवतम ही सबसे ज़्यादा भारी और मुक्ती दिलाने वाली साबित होई उन्होंने कल्यूग में भागवत, रुप, भागवत, शास्त को पढ़ने और सुनने से ततकाल मुक्ष दिलाने वाला निश्चत किया सब तहा जो साथ दिन की कथा श्रवन करते हैं निश्चत ही भागती प्रदान करते हैं पुर्वकाल में इसे दया परायन सनकादियों ने देवर्शी नारत को सुनाय था हाँ लेकिन उन्होंने देवर्शी नारत को ब्रह्मा जी के मुख से इसे श्रवन कर लिया था तता पी उन्होंने साथ दिन की विदी से इस कथा को नहीं सुना था शौनक जी ने पूछा कि संसारिक प्रपंजों से दूर विचरन करने वाले नारज जी की मुलाकात संकादिक विरिशियों से कहा हुई और विदी विधान के श्रवन में उनकी प्रीती कैसे हुई तब सूच जी ने कहा कि मैं अब तुमें वो भक्ति पूर्ण कथा सुनाता हूँ जो शुकदेव जी ने मुझे अपना अनन्य शिष्ष जानकर एकांत में सुनाया था एक दिन विशाल पूर्वो में चारो निर्मल रिशी सत्संग लिये गाए वहाँ उन्होंने नारजी को देखा संकादिक ने पूछा ब्रह्म आपका मुक उदास क्यों हो रहा है पर आप चिंतावन कैसे हैं इतनी जल्दी जल्दी आप कहां जा रहे हैं और आपका आगमन कहां से हा रहा है इस समय तो आप पुर्षों के समन व्याकुल जान पड़ रहे हैं ऐसा लग रहा है जैसे किसी इंसान का धन लुट गया है उस तरीके से आपका चेहरा नजर आ रहा है तब नारजी ने कहा मैं तो सर्वोत्रम लोग समझ कर पृत्वी पर आया था पुष्प प्रया, काशी गोदावरी, हरिद्वार, कृष्णी केश, नीरंग और सेतु बंद आदी कई तिठों में इधर उधर विचर रहा था किन्तु मुझे कहीं भी मन को संतोष दिनाने वाली शांती नहीं मिली इस प्रकार अधर्म सहायक कलियोग सारी पृत्वी को पीड़ा कर रहा है अब यहां सत्य तप, शौच, दया, दान, आदी कुछ भी नहीं है बेचारे जीव केवल अपना पेट पालने के लिए जी रहें और ऐसे असत्य भाशी, आलसी, मद्द, बुद्धी, भाग्यहीन, उपदर्व, ग्रस्त हो गए हैं जो सादू संत कहे जाते थे वे पूरे पाखंडी हो गए हैं देखने को तो वो विरक्त, किन्तु स्री, धन, आदी सभी का परिग्रह करते हैं इस समय यहाँ पर कोई योगी नहीं, कोई ज्यानी नहीं, कोई सत्कर्म करने वाला नहीं है इस कल्योग में सभी देशवासी बाजारों में अन्न बेजने लगे हैं पैसा लेकर वेद पढ़ते हैं और स्त्रियां वैशा व्रत्ती में निर्वाग करने लगी है इस प्रकार कल्युक के दोश देखता हुआ, प्रित्वी पर विचरता हुआ यमुना जी के तड़ पर पहुँचा जहां श्री कृष्ण अने को लीलाय हो चुगी है मुनीवरो, सुनिए, वहाँ मैंने एक बड़ा अश्चर्य देखा, वहाँ एक यूती बड़े ही दुखी मन से बैटी थी उसके पास दो वृद पुरुष्ट है, जिसमें कोई चेतना नजर नहीं आ रही थी वस्त्री उनको समभाल रही थी, बार बार वो बेहोश होए जा रहे थे, वस्त्री उन्हें समभालती जा रही थी वस्त्री के आसपास सैकड़ उस्त्रियां थी, जो उसे पंखा कर रही थी और समझाती जा रही थी ये सब देखकर मैं उसके पास चला गया और उससे पूछा तब वह व्याकुल होकर कहने लगी अजी महत्मा जी शणभर ठहर जाईयो और मेरी जिन्ताओं कोकस्ट को दूर कीजिए आपके वचनों से दुख की भी इस्तिती शांथ हो जाती है मनुष्य जब बड़ा भाग्य होता है तब ही आपके दर्शन होते है नारत जी कहते हैं तब मैंने उस त्री से पूछा देवी तुम कौन हो ये दो पुरुष तुम्हारे क्या होते हैं तुम्हारे आसपास ये कमल नईनी देविया कौन है तुम हमें विस्तार में अपना दुख का कारण बताओ यूवती ने कहा मेरा नाम भक्ती है ये ज्यान और वेराग्य नाम मेरे उत्र है समय के फेर से ये ऐसे जरजर हो गए हैं ये देवी गंगा आदी नदिया है ये सब मेरी सेवा करने के लिए आई है इस प्रकार साक्षा देवियों दौरा सेवित होने पर भी मुझे सुक शांती नहीं है तपोधन अब ध्यान देखकर मेरा प्रतांत सुनिये मेरी कथा वैसे तो प्रसिद्ध है फिर भी उसे सुनकर आप मुझे शांती प्रतान करें घोर कल्यूक के प्रभाव से पाखंडियों ने मुझे अंग भंग कर दिया है इसलिए मैं अपने पुत्रों के साथ ये दुर्बर और निस्तेज हो रह गई हूँ जब से मैं व्रंदावन आई हूँ तब से पुना परम सुन्दरी स्वरूपी नवयुवती हो गई हूँ किन्तो सामने पड़े हुए ये दोनों मेरे पुत्र ठके मांदे दुखी हो रहे हैं अब मैं ये स्थान छोड़के जाना नहीं चाहती हूँ पर ये दोनों बुड़े हो गए हैं और ये दुख में मैं दुखी हूँ मैं तरुनी क्यूं हो और ये दोनों पुत्र बुड़े क्यूं हो रहे हैं हम तीनों साथ साथ रहते हैं फिर भी विपरित क्यूं ऐसा तो नहीं होना चाहिए, माता को बुड़ी और पुत्रों को जवान होना चाहिए इसलिए मैं अपनी अवस्था पे शोक करती हूँ, आप परम बुद्धी मान है, एम योगनी धी है इसका क्या कारण हो सकता है, बताईए, नारज जी ने कहा, सादवी, मैं आपके रिदे से, यांद रिष्टी से तुम्हारे संपुन दुखों का कारण देखता हूँ, तुम्हें विशाद नहीं करना चाहिए, श्री हरी तुम्हारा कल्यान करेंगे सूद जी कहते हैं, मुनिवा नारज जी ने शण में ही उसका कारण जान कर कहा, नारज जी ने कहा, देवी, ध्यान से सुनो, यह कल्योग है, यहां पर सत्मार्ग, सदाचार, योगमार्ग, तप आदी सभी लुप्त हो गए हैं, लोग दुश कर्मों में लगकर अधासुर बन गए हैं, इसलिए वरिंदावन में आकर तुम नवीन तरुनी हो गई हो, यह वरिंदावन धाम धन्य है, जहां भक्ती सर्वत्र नित्य करती रहती है, परन्तु तुमारे इन दोनों पुत्रों का यहां कोई ग्राव नहीं है, इसलिए इनका बुडापा नहीं छूट र गया है, करुणा मैश्री हरी के यह अधर्म कैसे देखा जा सकता है, मुने, मेरा यह संद्य है दूर कीजिए, नारज जी ने कहा कि तुम प्रेम पुर्वक सुनो कल्यानी, मैं तुम्हें सब बताऊंगा, तुम्हारे दुख दूर हो जाएंगे, जिजिन भगवान शेक्रि तब राजा ने निश्चेत किया कि मुझे इसका वद नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो फल तपस्या योग एंसामाधी से मिलता है, कल्यूग में वही फल श्री हरी किर्टन से भली भाती मिल जाता है, इस प्रकार सार हीन होने पर भी उसे इस दृष्टीक से सार युक देख कर उन्होंने कल्यूग में उत्पन होने वाले जीवों के सुख के लिए इसे रहने ही दिया, तीर्थों में कई प्रकार के घोर कर्म करने वाले नास्तिक और नार की पुरुष भी रहने लगे हैं, इसलिए तीर्थों का भी प्रभाव चला गया है, इसलिए तपस्या का भी रमन करते हैं उनमें संतान पैदा करने की ही कुशलता पाई जाती है मुक्ती साधना में वह सर्वता अकश कुशल है ये तो इस युक का प्रभाव ही है इसमें किसी का दोश नहीं है इसी से पुन्डरी काक्ष भगवान बहुत समीप रहते हुए भी यह सब सह रहे हैं सूद जी कहते है शौनक जी इस प्रकार देवर्शी नारत का वच्चन सुनकर भगती को बड़ा आश्चर्य हुआ फिर उसने जो कुछ कहा उसे सुनिये भगती ने कहा देवर्शी आप धन्य है मेरा बड़ा सवभागे था जो आपका समागम हुआ संसार में साधों का दर्शन ही समस्त सिद्धियों का परम कारण है आपके प्रवचन से ही प्रलाद ने माया पार विजय प्राप्त कर ली थी ध्रूव नहीं भी आपकी कृपा से दर्वपद प्राप्त किया है आप सर्व मंगलमय और साक्षाथ श्री भ्रहमा जी के पुत्र है मैं आपको नमस्कार करती हूँ इस प्रकार यहाँ पर हमारा प्रथम अध्याय समाप्त होता है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो मेरी महनत अच्छी लगी हो तो प्लीज इस चैनल को लाइक है और सब्सक्राइब करें और कॉमन्ट में अपनी राइज जरूर दें हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दुटिय अध्याय के साथ राधे राधे